नमस्कार, हिंदी आचार्य चैनल पर आपका स्वागत है। राजनीति शास्त्र की इस श्रृंखला में हम एंटी डिफेक्शन लॉ की बात करेंगे, दल बदल विरोधी कानून की बात करेंगे। तो बच्चों, संविधान का बावनवा जो संशोधन है, जो कि 1985 में हुआ था, इसमें बताया गया था कि कौन सा व्यक्ति मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट होने या फिर विधायक होने से अयोग्य ठहराया दिया जाएगा अगर वह डिफेक्शन करता है तो, अगर वह दल बदलू है तो, यानी कि वह एक पार्टी को छोड़कर दूसरी पार्टी में चला जाता है तो। तो अब दसवीं अनुसूची जो है उसमें यह बताया गया है कि कौन कौन सी डिस्क्वालिफिकेशन है, अयोग्यताएँ कौन कौन सी हैं। एक तो जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के मेंबर हैं उन पर यह कैसे लागू होता है कि एक व्यक्ति जो है वो किसी भी एक पॉलिटिकल पार्टी को बिलोंग करता है, वह अयोग्य ठहरा दिया जाएगा मेंबर ऑफ़ हाउस यानी कि पार्लियामेंट का मेंबर बनने से, अगर वह स्वयं अपनी मेंबरशिप उस पॉलिटिकल पार्टी की स्वयं ही त्याग देता है या फिर वह वोट या फिर जैसे उसकी पार्टी ने जिस चीज़ के बारे में, जैसे कि वहाँ पर भी वोटिंग होती है संसद में, किसी एक मुद्दे को लेकर विचार किया जाता है तो उसमें वोटिंग होती है, तो अगर उसकी वोटिंग के समय पर वह अपनी ही पार्टी के खिलाफ वोट देता है तब भी वह उसे अपनी पार्टी में से मतलब रहने के अयोग्य ठहरा दिया जाएगा। और इसी तरह से अपनी पार्टी में आ, मतलब आ, उसको अपनी पार्टी में अपनी जो पार्टी को बिना बताए वो पंद्रह बताने के उसको छोड़ देता है और फिर अगर पार्टी भी उसको कहती है कि उस चीज़ को कंडेम नहीं करती पंद्रह दिन के अंदर अंदर, तो फिर उस व्यक्ति को अयोग्य ठहरा दिया जाता है। इसके कहने का अर्थ क्या? इस कानून के कहने का अर्थ यह है कि एक व्यक्ति जो कि एक पार्टी की टिकट पर चुनकर आया है, जीत कर आया है, वह अपनी पार्टी को उसे अपनी आ, पार्टी की बात को मानना चाहिए। अब बात करेंगे ऐसे व्यक्ति जो कि किसी एक पार्टी से संबंधित नहीं है, तो वो इंडिपेंडेंट मेंबर हैं जो कि किसी एक पार्टी से संबंध नहीं रखते हैं, वो अयोग्य तब रहेंगे अगर इलेक्शंस हो जाने के बाद वो किसी पार्टी को ज्वाइन कर लेते हैं, मतलब पार्टी के सदस्य बन जाते हैं, तो वो भी फिर मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट या मेंबर ऑफ़ असेंबली नहीं रहेंगे। फिर नॉमिनेटेड मेंबर्स की बात करते हैं, तो जिनको हम नामांकित करके जिनको चुनकर लाते हैं, जो कि बिना इलेक्शन लड़े मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट या एमएलए बनते हैं, वो भी अयोग्य ठहरा दिए जाएँगे कि अगर वो किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन ना करें छः महीने के अंदर अंदर। कहने का अर्थ है कि उनको उनको तो किसी ना किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करना ही पड़ेगा, चाहे वो नामांकित किए गए व्यक्ति हैं। अब इसमें कुछ एक्सेप्शंस भी हैं। क्या क्या एक्सेप्शंस हैं कि अगर एक व्यक्ति अपनी पार्टी का के साथ में अगर उसकी पार्टी ने ही डिसाइड किया है कि भाई हम इस पार्टी के साथ में अपना मर्ज कर देंगे, तो फिर उसके मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट को अयोग्य ठहराया नहीं जा सकता है। और अगर कोई member of parliament presiding officer of the house है, अगर जैसे लोकसभा का स्पीकर है आदि, तो वो अपनी उस पार्टी को, उस मेंबरशिप को छोड़ देता है और दोबारा से उस पार्टी को ज्वाइन कर लेता है, तो फिर वह क्या करता है कि ना फिर उसको पार्टी से निकला हुआ नहीं माना जाएगा। कहने का अर्थ यह है कि वह इस्तीफा दिए बिना इस तरह से भी उस पद को त्याग सकता है। आगे देखेंगे हम कि डिसाइडिंग अथॉरिटी कि कोई व्यक्ति अयोग्य है, वो लोकसभा का जो स्पीकर होगा या राज्यसभा का जो भी मुख्य अधिकारी होगा उसके द्वारा ही डिसाइड किया जाता है। लेकिन पहले तो यही था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने एक बार कि हो तो होलोहन केस 1993 में जो हुआ था, उन्होंने बोला कि यह तो असंवैधानिक है, क्योंकि यह तो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जो अधिकार हैं ये उनको भी छीनता है यह अधिकार कि भाई जो उन्होंने ही डिसाइड कर लिया कि एक बार जो स्पीकर ने ही डिसाइड कर लिया वही डिसाइड करेगा कि एक व्यक्ति योग्य है या अयोग्य है, तो यह गलत है। आगे देखते हैं रूल मेकिंग पावर्स। तो प्रिसाइडिंग ऑफिसर देख सकता है कि प्रिसाइडिंग ऑफिसर सुओ मोटो किसी को अयोग्य नहीं ठहरा सकता, उसको पहले किसी की कंप्लेंट आनी चाहिए, मेंबर ऑफ the parliament की या मेंबर ऑफ the assembly की कंप्लेंट आनी चाहिए, और अगर वो कोई फाइनल डिसीजन लेता है किसी व्यक्ति को अयोग्य ठहराने के लिए, तो उसको कम से कम जिस व्यक्ति के खिलाफ कंप्लेंट है उसे अपनी एक्सप्लेनेशन बताने का समय तो अवश्य देना पड़ता है। तो इसका मतलब यह है कि ये अचानक से होने वाली घटना, एकदम से होने वाली घटना नहीं है। दल बदल विरोधी कानून की अगर हम बात करेंगे तो अब यह जो कानून है इसके फ़ायदे क्या क्या हैं? फ़ायदे यह हैं कि सरकार में बहुत ज़्यादा स्टेबिलिटी आती है इससे, इसीलिए यह कानून को बनाया गया है। और जो करप्शन है, इसमें जो भ्रष्टाचार जो होता है कि पैसे लेकर आप अपना आ, किसी पार्टी की सरकार को गिराने के लिए आप वो कर दल बदल ले रहे हो, तो इस चीज़ को भी घटाया जा सकता है इस चीज़ की वजह से। लेकिन अब इसके नुकसान क्या क्या है, इसका क्रिटिसिज्म क्या क्या है कि यहाँ पर कानून बड़ा कंफ्यूजिंग सा है। जैसे देखिए कि एक व्यक्ति अस्वीकृति कर रहा है, चाहे उसको अपनी पार्टी की किसी चीज़ को सहमत नहीं है वो, उसको फिर भी अपनी पार्टी के साथ में ही चलना पड़ेगा। तो इसमें डिसेंट और डिफेक्शन में फ़र्क नहीं रहा, मतलब अस्वीकृति और अयोग्यता यहाँ पर जो है दोनों को एक जैसे ही बना दिया। दूसरा कि यहाँ पर जो फ़र्क है कि वही इंडिपेंडेंट मेंबर जो जो किसी एक पार्टी से संबंधित नहीं है उसको तो किसी पार्टी को ज्वाइन करना पड़ेगा, और अगर किसी पार्टी से संबंधित मेंबर है तो उसको पार्टी से वह अपनी पार्टी को त्याग नहीं सकता। तो दोनों के लिए अलग अलग कानून है, बिल्कुल उलट कानून है दोनों के लिए। अब इसके बाद हम देखते हैं कि इसमें अमेंडमेंट की गई थी 2003 में।
तो इस अमेंडमेंट नाइन्टी फ़र्स्ट अमेंडमेंट 2003 में इसमें क्या था कि एक तो जो टोटल मिनिस्टर्स हैं, प्राइम मिनिस्टर और सेंट्रल मिनिस्ट्रीज़ की, वो पंद्रह परसेंट से ज़्यादा टोटल स्ट्रेंथ जो है लोकसभा की, उससे ज़्यादा नहीं हो सकते। और मुझे लगता है यही एक कारण है क्योंकि लोग अपनी पार्टियाँ छोड़ते हैं कि उनको अपना मनपसंद पोर्टफोलियो नहीं मिला तो अब वो स्ट्रेंथ ही उन्होंने घटा दी। दूसरा, उन्होंने बोला कि जो पार्लियामेंट का जो हाउस है कोई पॉलिटिकल पार्टी एक व्यक्ति जिसको अयोग्य ठहरा दिया गया है एक बार, जो किसी एक पर्टिकुलर पार्टी से बिलोंग करता था, उसको दोबारा से वो मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट तो बन सकता है, वो दोबारा मिनिस्टर नहीं बन पाएगा। तीसरा कि जितने भी मिनिस्टर्स हैं, चीफ मिनिस्टर को जोड़कर, इसी तरह से वो भी टोटल पंद्रह प्रतिशत जो टोटल असेंबली की टोटल स्ट्रेंथ है, उससे ज़्यादा नहीं हो सकते। और और इसके बाद हम देखते हैं कि एक व्यक्ति हाँ स्टेट असेंबली में भी यही होता है कि एक व्यक्ति को जिसको अयोग्य एक बार ठहरा दिया गया है मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट या असेंबली का होने से तो उसको फिर दोबारा वह मेंबर ऑफ़ लेजिस्लेटिव असेंबली तो बन सकता है, लेकिन वह दोबारा मंत्री नहीं बन सकता। और दसवीं जो अनुसूची है, जो एंटी डिफेक्शन लॉ की बात करती है, वो आ, यह कहती है कि अयोग्यता बात अलग है, एक तिहाई मेंबर्स। अब वो बात करती है कि जो अगर उनका पार्टी को एक तिहाई मेंबर्स भी अगर छोड़कर चले गए हैं तो वो भी एक तरह से स्प्लिट नहीं माना जाएगा, वो भी एक तरह से अयोग्य ही ठहरा दिए जाएँगे। और एक व्यक्ति असेंबली का मेंबर हो या पार्लियामेंट का मेंबर हो, वो किसी एक पार्टी से बिलोंग करता हो, वह भी अयोग्य ठहरा दिया जाएगा कि अगर वह किसी सरकारी या किसी गैर सरकारी संस्था में नौकरी करता है तो भी वह अयोग्य ठहरा दिया जाएगा। तो आशा करती हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा कि कैसे एंटी डिफेक्शन लॉ, दल बदल विरोधी कानून बनाया गया, जिससे कि जो अस्थिरता है सरकारों के बीच में इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए इस कानून को बनाया गया। और लेकिन इसमें कई सिद्धांत उलट हैं एक दूसरे से, इनको आप थोड़ा सा सुधार करने की आवश्यकता है। तो पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हिंदी आचार्य।